जम्मू कश्मीर से हम नशा खत्म करने की बात करते हैं, पर अफसोस की खबर यह है कि कभी इसमें कोई पुलिस वाला मुलव्विस पाया जाता है, कभी कोई सरपंच मुलव्विस पाया जाता है या कोई फोटो जर्नलिस्ट। आज एक खबर बारामूला से सामने आई, जहां पर एक फोटो जर्नलिस्ट को नशे के सामान के साथ हिरासत में लिया गया है। आपको बता दें कि बारामूला के ख्वाजा बाग से इसका ताल्लुक है, वहां का ये रहने वाला है और पुलिस ने जानकारी देते हुए ये बताया है, इस फोटो जर्नलिस्ट का नाम जो है इनायत कयूम है और इसी के साथ इसके पास से 12 ग्राम ब्राउन शुगर रिकवर किया गया है। और बारामूला करनीपुरा में एक नाका लगा था और वहां पे ये बाइक पे जा रहा था, मोटरसाइकिल में जा रहा था और जब नाके पे इसने भागने की कोशिश की और पुलिस ने इसको वहां पे पकड़ा और इसके पास से नशे का सामान रिकवर किया और बाइक ऑन स्पॉट सीज कर दी गई। हालांकि केस बारामूला पुलिस स्टेशन में रजिस्टर है, पर अफसोसनाक है, बेहद अफसोसनाक है कि जो एक अच्छे पोस्ट पे होते हैं या फिर सोसाइटी में जिनका नाम होता है, जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, जो लोगों के लिए ड्यूटी करना उनका फर्ज होता है और वही इस जहर को पहुंचाते हैं, खरीदते हैं और ये नशा, ये जहर सोसाइटी में घोलते हैं। तो आप देखिए कि इस तरह से कल इससे पहले सरपंच की खबर सामने आई थी कि बारामूला से एक सरपंच को हिरासत में लिया है और वो भी नशा तस्करी का काम कर रहा था। अब एक फोटो जर्नलिस्ट आया है, बहुत बार पुलिस वालों की भी खबर आ चुकी है, पर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर इसको जड़ से उखाड़ फेंकना है तो सबसे पहले उन लोगों को बाहर निकालना होगा जो अपनी पोस्ट का गलत इस्तेमाल करते हुए इस जहर को घोल रहे हैं नौजवानों में, उनकी भी जिंदगी तबाह कर रहे हैं और उनकी फैमिली की जिंदगी भी तबाह कर रहे हैं। जाहिर तौर पर अगर फैमिली में से एक शख्स भी नशा लेना शुरू कर देता है तो पूरी फैमिली किस तरह से तबाह हो जाती है, ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है। फिलहाल तस्वीर आप देख रहे हैं उसी फोटो जर्नलिस्ट की जिसे हिरासत में लिया है नशे के सामान के साथ बारामूला से।